घर और किचन के कामों को करना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन अगर इन कामों को हम कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के थ्रू करें तो ये काम आसान होंगे, साथ ही साथ ढेर सारे पैसे भी बचेंगे और मेहनत भी। तो hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ। तो यहाँ देखिए मेरा पहला टिप्स होगा कैंची को लेकर। और देखिए कैंची और ये जो चाकू होते हैं इनको हम यूज़ कर लेते हैं तो काफ़ी टाइम बाद इनकी धार कम हो जाती है और फिर हमें मार्केट से इसकी धार करवानी पड़ती है, पैसे भी खर्च होते हैं। तो आज मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जो आप घर पे ही इनको धार बना सकते हो। तो करना क्या है कि आपको लेना है नेल पॉलिश। यहाँ मैं ले रही हूँ देखिए नेल पॉलिश। और अब देखिए होता क्या है फ्रेंड्स, कैंची को हम कैसे भी ही देखिए कर लेते हैं, तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि धार कैसे बनती है कैंची की। तो आप देख पा रहे हो कि एक साइड में देखिए ये प्लेन रहता है और एक साइड में इस तरह से ये तिरछा रहता है। तो आपको करना क्या है कि देखिए ये तिरछी की साइड जो होती है वहाँ पे आपको नेल पॉलिश को देखिए इस तरह से रख के और इस पर इस तरह से रगड़ना है। इससे ये होता है कि अगर कैंची की धार नहीं है तो वो अच्छे से बन जाएगी। तो फ्रेंड्स ये आप ज़रूर से चेक करके ही इस तरह से करना है, नहीं तो आप जो प्लेन वाला है वहाँ पे आप इस तरह से करोगे तो ये अच्छे से धार नहीं बनेगी, उल्टी आपकी कैंची और ख़राब हो जाएगी। तो ऐसे ही देखिए चाकू में भी होता है कि एक साइड में देखिए होता है प्लेन और एक साइड में रहता है थोड़ा सा तिरछा। तो जो तिरछे की साइड होती है वहाँ पर ही आपको इस तरह से रगड़ना है, तभी चाकू की धार बनेगी। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल है और आज तक ये वाला जो टिप है वो किसी ने नहीं बताया, क्योंकि हम इसको रफ करते हैं तो ठीक तरह से नहीं करते हैं, उल्टा ये ख़राब हो जाते हैं। तो चलिए हमें आपको ट्राई करके भी दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया से देखिए ये कटा जा रहा है। तो इस तरह से हम चाकू कैंची की धार बना सकते हैं घर पे ही। तो अगर टिप यूज़फुल लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप। तो इस तरह के जो लंच बॉक्स होते हैं या फिर कोई भी डब्बे होते हैं उनको हम क्या करते हैं, इसे रख देते हैं और सोचते हैं ये हमारे कोई काम का नहीं है। तो आज देखिए मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताती हूँ, ये हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ मैंने ले ली है दो क्लॉथ पिन। और अब होता क्या है फ्रेंड्स, फ्रिज में कोई भी हम सामान रखते हैं और स्पेस कम रहता है तो इस तरह के जो ये कंटेनर होते हैं, लंच बॉक्स होते हैं, वो हम काम में ले सकते हैं। तो आप देख सकते हो बोतल की जो साइड होती है वहाँ पे हम इसको लगा देंगे, देखिए इस तरह से। अब चाहे हम अलग से भी कोई सामान डाल सकते हैं, क्योंकि फ्रिज में बहुत ही कम स्पेस रहता है, चाहे वो कितना भी बड़ा हो। बहुत से ऐसे सामान होते हैं जो अच्छे से नहीं आते हैं। तो आप देखिए इस तरह से अदरक, छोटे मोटे जो सामान होते हैं वो रख सकते हैं। तो है ना बहुत ही यूज़फुल टिप्स, इस टिप्स को आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। और ये जो टिप्स है ये बहुत ही काम का है। दिवाली आ रही है और दीपावली के ऊपर ये वाला टिप आपको बहुत ही काम आएगा। तो करना क्या है फ्रेंड्स, यहाँ देखिए मैंने ले ली है रुई और रुई को हमें पहले इस तरह से थोड़ा निकाल लेना है। और फ्रेंड्स, मैंने अगले वीडियो में भी बताई थी कि रुई से हम बाती कैसे बना सकते हैं, लंबी वाली बाती। तो उसके लिए मैंने अगरबत्ती को लिया था और अगरबत्ती का जो ऊपर वाला जो था वो मैंने सारा निकाल दिया है। और यहाँ पे देखिए एक मैंने निकाली है उसकी स्टिक। तो ये जो स्टिक होती है इसके थ्रू हम बहुत ही बढ़िया तरीके से लंबी जो बत्ती होती है वो बना सकते हैं, क्योंकि अभी दीपावली पे हम दिए जलाएंगे तो ये लंबी वाली बत्ती हमें बहुत ही काम आएगी और उस टाइम टाइम हमारे कम रहेगा तो हम पहले से ही ये बत्ती बना के रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही यूज़फुल है और किसी ने कमेंट करके भी बताया था कि हमें लंबी बत्ती बनाना अच्छे से बताए, तो आप देख सकते हो। देखिए मैं अलग से आपको बता रही हूँ ताकि क्या है कि अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो को आप देखिए और लंबी वाली बत्ती बना सकते हो। और मैंने इस वीडियो में और भी अलग अलग तरीके की बातें बनाना बताया है, तो प्लीज़ आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद भी आने वाली है। और जो आपको बाती बनाना नहीं आता है तो वो भी आप सीख जाओगे। तो हाँ, आप देख सकते हो कितना परफेक्ट तरीके से देखिए ये लंबी वाली बत्ती बन रही है। तो इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से हम जो लंबी बत्ती होती है वो बना सकते हैं। तो देखिए ये जो काम होते हैं इस तरह की बाती बनाना और कुछ नए ट्रिक से अगर हम काम करें तो बच्चों को भी बढ़िया लगता है। उनको अगर हम इस तरह से बोलेंगे तो वो बहुत ही बढ़िया से और खुशी-खुशी से ये काम कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से देखिए हमारा काम भी आसान हो जाएगा और कम टाइम में ढेर सारी हम बाती बना सकते हैं। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से देखिए ये बत्ती बन रही है। तो देखिए आप देख सकते हो कि कितनी परफेक्ट तरीके से ये बत्ती बनी है। तो इस तरह से आप ढेरों बत्ती बना सकते हो। तो अगर आपको ये ट्रिक यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। अगला देखिए मैं आपको बताऊंगी कि फूल बत्ती हम कैसे बना सकते हैं। तो देखिए फूल बत्ती बनाना भी बहुत ही आसान है। पहले मुझे बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगता था, लेकिन अब मुझे इतना आसान लगा है कि बत्ती हम झट से बना सकते हैं। और यहाँ देखिए मैं थोड़ी-थोड़ी रुई के यहाँ पे ले लूँगी। इस तरह से हमें पहले ही कर लेना है। तो फ्रेंड्स, फूल बत्ती बनाना हम सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और हम सीधा मार्केट से लेके आ जाते हैं और उन्हीं रुपयों से अगर हम घर पे कॉटन लेके और ये बाती बनाएंगे तो ढेर सारी बाती बन जाती है। और जब हम अपने हाथ से बाती बना के दिया जलाएंगे तो उसकी जो खुशी होती है वो अलग ही होती है। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया तरीका है और इस तरह से देखिए आप देख सकते हो मैं कितनी परफेक्ट तरीके से ये बत्ती बनाई हूँ। बहुत ही आसान तरीका है, ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है कि हम नहीं बना सकते। देखिए आप देख सकते हो, देखिए कितना अच्छे से ठेरी है। तो चलिए दूसरा भी हम बना देते हैं। देखिए इस तरह से रुई को किया और ऊपर की साइड में थोड़ा सा आपको खींच लेना है और फिर आप देखिए दूध लेके और इसको देखिए इस तरह से मोड़ लेना है। तो बहुत ही बढ़िया से ये बन जाती है। तो कितना बढ़िया से देखिए ये बत्ती बनी है। तो इस तरह से आप ढेरों फूल बत्ती बना सकते हो फ्रेंड्स। देखिए तो चलिए जितनी भी हमें बनानी है वो हम बना सकते हैं। और फ्रेंड्स मार्केट में क्या है कि आजकल कलरफुल वाली बत्तियाँ आती है और देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है और समझ में नहीं आता है कि इसको हम कैसे बनाएं। तो फ्रेंड्स देखिए फूल बत्ती बनाने के लिए आपको जो भी कलर पसंद है वो आप कलर ले लीजिए। जैसे कि रोली होती है, हल्दी होती है, आप कुछ भी ले सकते हो। तो यहाँ देखिए मैं हल्दी वाला कलर ले रही हूँ और इस तरह से आपको कर लेना है। तो आजकल देखिए अजूबा जो कलर आते हैं उसमें कलरफुल आते हैं, तो आप वो थोड़ा ले लीजिए और अच्छे से देखिए इस तरह से कर लीजिए। फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया तरीका है, जो भी आपको कलर पसंद है वो आप लगा लीजिए। तो देखिए आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से कलरफुल बत्ती बनी है। तो चलिए अब देख लेते हैं हमारा सबसे यूज़फुल tips. यहाँ देखिए मैं दिए में तेल की जगह डाल रही हूँ पानी। जी हाँ, पानी से आज हम दिया जलाएंगे और वो भी आप देखकर चौंक जाओगे। तो कैसे जलाना है, तो यहाँ देखिए मैं पहले पानी डाली हूँ। अब देखिए मेरे हाथ में कलर है, कोई भी आपको कलर पसंद है वो आप ले लीजिए और इस तरह से पानी में आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब देखिए आपको जितने भी कलर पसंद है उसके हिसाब से आप दिए रख लीजिए। यहाँ मैंने देखिए एक रेड कलर में रखा है, पीला कलर में रखा है और एक ग्रीन कलर में। अब देखिए करना क्या है कि आपको लेना है एक टेप। तो जो सेलो टेप होती है ट्रांसपेरेंट, वो आप टेप ले लीजिए और थोड़ा सा आप यहाँ पे पीस कट कर लीजिए। तो यहाँ देखिए मैंने एक छोटा सा टुकड़ा कट कर लिया है। करने के बाद बीच में हम एक छेद बनाएंगे, यानी होल बनाएंगे एक इसमें। देखिए कुछ इस तरह से बनाने के बाद अब हमें करना क्या है कि एक लेना है हमें लंबी वाली बाती और बाती लेके हमें क्या करना है कि उस बाती को इसके अंदर डालना है। देखिए इस तरह से। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप पूरा ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और देखिए आप यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ मैंने देखिए बाती को इस तरह से लगा लिया है और अब जो एक्स्ट्रा में है उसको हम नीचे से कट कर लेंगे। देखिए यहाँ से कर लिया। और अब करेंगे क्या कि हम इस पानी में थोड़ा सा डाल देंगे तेल। तो जो भी आप यूज़ करते हो दीपक के लिए जलाते हो तो वो वाला तेल आप थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए, ज़्यादा हम नहीं डालेंगे यहाँ पे। और अब देखिए तेल क्या है कि पानी के ऊपर तैरता है और थोड़ा सा हम इसको भी गीला कर लेंगे तेल से। करने के बाद चलिए हम इसको सेट कर लेते हैं, इसके ऊपर कैसे रखना है। तो देखिए आपको क्या करना है कि इस तरह से जो हमने बत्ती को रखा है टेप में वो हम टेप सीधा ही इसके अंदर रख देंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको दिक्कत हो रही है टेप में तो आप क्या है कि जो पुरानी बोतल होती है या फिर कोई भी कड़क जो प्लास्टिक का होता है वो उससे से भी आप थोड़ा गोल एक सर्कल कट कर लीजिए और इस तरह से एक बना लीजिए। यहाँ देखिए मैं बीच में बत्ती को ठहरा दी हूँ और चलिए अब हम इसको जलाते हैं।
आप देख पा रहे हो, देखिए पानी में ही दिया जल जाता है। देखिए आप देख सकते हो थोड़ा सा मैंने बत्ती को क्या है तेल में कर लिया है, थोड़ा सा ऊपर की साइड में मैंने तेल डाला है। तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हो इस तरह से आप अलग अलग कलर के दिए जला सकते हो, वो भी तेल में नहीं पानी में। बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, दीपावली पे ज़रूर आप ये लगाइएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care.